जैसरी शाम मित्रों, मैं आपका जोतिश मित्र Пंण्डित हर्ष, एक बार फिर से आपका मेरे यूटूब चेनल एष्ट्रोपंडित हर्ष सर्मा में स्वागत है, बड़े ही सरलतरिके से जोतिश को जानेंगे और समझेंगे मित्रों आज का हमारा चर्चा का विश्या रेने वाला है सुब कार्या में क्यों फोड़ा जाता है नारियल तो जानेंगे इसी के विश्या में जुड़े रही है मेरे इस यूटूब वीडियो के साथ में अंत तक आईए मित्रों जानते हैं सुब कारे में नारियल फोड़ने की परंपरा कैसे बनी मित्रू सनातन धर्में जातर धार्मिक संसकारों में नारियल का विश्यस महत्व है कोई भी वेक्ति जब कोई नया कारे शुरू करता है तो भगवान के सामने नारियल फोड़ता है चाहे शादी हो तिहार हो या फिर कोई महतरपुन पूजा या पूजा की सामगरी में नारियल आवशक रूप से रहता है नारियल को संस्कृत में स्रीफल की नाम से जाना जाता है विद्वानों के अनुसार यह फल बली करम का प्रतीक है बली कर्म का अर्थ होता है कि उपहार या नेवध्य की वस्तू देवताओं को बली देने का अर्थ है कि उनके द्वारा की गई किर्पा के प्रति अभार व्यक्त करना या उनकी किर्पा का अन्स के रूप में देवता को समर्पित या अर्पित करना एक समय सनातन धर्म में मनुश्य और जानवरों की बली समानय बात थी तबिए आदी संकराचारे ने इस अमयन्य परंपरा को तोड़ा और मनुश्य के स्तान पर नारियल चड़ाने की सुरूआत की थी नारियल कई तरह से मनुश्य के मस्तिक से मेल खाता है नारियल में जटा की तुलना मनुष्य के बालों से, कठोर कवच की तुलना मनुष्य की खोपड़ी से और नारियल पानी की तुलना खुन से की जाती है मित्रों साथ ही नारियल के गुद्दे की तुलना मनुष्य के दिमाग से की जा सकती है नारियल फोड़ने का महतव तूट जाता है और ये आत्मा को सुधता और ग्यान का द्वार खोलता है जिससे नारियल की सफेद हिस्से के रूब में देखा जाता है मित्रों मित्रों ये थी एक छोटी सी जानकारी के सुब कारिया में नारियल क्यों फोड़ा जाता है और ये प्रमप्रा के से चली थी झाल झाल झाल